अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके साथ mango sheera की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो रवा भी हम बोलते हैं, sheera बोलते हैं, और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और इतना डिलीशियस बनता है जब आप इसमें मैंगो ऐड करते हो तो। और ये मेरा फेवरेट है। मैं इतना मुझे sheera नहीं पसंद है, लेकिन जो mango sheera है वो मुझे बहुत पसंद है। तो आज मैं उसी की रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, तो ज़रूर आपको पसंद भी आएगी। तो चलिए हम रेसिपी देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें हम 1 कप सूजी जो है सेमोलिना वो ऐड करेंगे और इसे हमें ना भून लेना है अच्छे से। और इतना भुनना है कि इसका कलर चेंज ना हो, लेकिन हम इसको काफ़ी भुनेंगे ताकि इसमें एक अच्छी सी खुशबू आने लगे। तब तक हम इसे भून लेंगे, तकरीबन 6 से 7 मिनट लगेंगे। उसके बाद हम इसे निकाल देंगे। फिर सेम कढ़ाई में हम लेंगे 1 चम्मच घी, 1 टेबलस्पून आपको घी लेना है और उसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे, जैसे कि हम इसमें काजू ऐड करेंगे, किशमिश ऐड कर देंगे और बादाम भी ऐड करेंगे हम इसमें। और इन्हें हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, जस्ट थोड़ा सा कलर आने तक, लाइट कलर आने तक हम इसे अच्छे से भून लेंगे। और जब ये हो जाएगा तो इसे भी हम निकालेंगे और साइड में रख देंगे। और ये जो रेसिपी है मैं सिर्फ 4 टेबलस्पून घी से बना रही हूँ। तो यहाँ पर हम 3 कप पानी डालेंगे। हमने 1 कप सूजी ली है तो 3 कप पानी, और इसमें हम 1 कप शुगर ऐड करेंगे। ऐसे अगर आप 1 कप सूजी लेते हो तो 1.5 कप शुगर ऐड करते हैं, लेकिन हम इसमें मैंगो ऐड करेंगे तो मैंगो भी मीठा होता है, तो बहुत ज़्यादा आपका sheera मीठा ना हो जाए, तो हम कम मीठा खाते हैं। अगर आप ज़्यादा खाते हो तो आप इसमें 1.5 कप शुगर ऐड कर देना। और इसकी हमें चाशनी बना लेनी है। यहाँ पे मैंने थोड़े से सैफरन के धागे और थोड़ी सी इलायची ऐड कर रही हूँ, इसे भी मिक्स कर देंगे। यहाँ पे मैंने येलो फूड कलर ऐड किया है, ये टोटली ऑप्शनल है, बट बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। मैंगो में भी कलर होता है, लेकिन एक मैंगो का पूरा कलर देने के लिए इसमें मैंने थोड़ा सा फूड कलर ऐड किया है। ये सूजी है जिसे हमने भून के रखी थी, अब सेम पैन में मैंने वो भी ऐड कर दिया है। और इसमें अभी तक मैंने घी नहीं डाला है, जो ड्राई फ्रूट्स के लिए यूज़ किया था वही यूज़ किया है। तो हम 4 टेबलस्पून में हमारी ये सूजी रेडी करेंगे, काफ़ी अच्छी बनने वाली है। तो इसे हम चाशनी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर मैं सेकंड जो दूसरा टेबल स्पून है घी का वो ऐड कर रही हूँ और ये तीसरा, और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अभी से हमारी सूजी ने पैन को छोड़ दिया है, आप देख सकते हो। ये देखिए, इसे भूनते भूनते मुझे 7 to 8 minutes हो गए। तो जब जाके ये सूजी इस तरह से हो गई है। वाह, देखिए कितनी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई है। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ 1 टेबलस्पून घी। यहाँ पर आप डालोगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप इसमें घी में ही बनाना ये सूजी को। वाह, ये देखिए कितने अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया। अब हम इसमें 1 कप जो हमारा मैंगो का पल्प है वो ऐड कर देंगे। इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। हमें मैंगो को पकाना नहीं है, सिर्फ हमारे सूजी के साथ वो अच्छे से मिक्स हो जाए इतना ही हमें इसे चला लेना है। और लास्ट वाला जो घी का टेबल स्पून है वो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। ये देखिए, इससे एक बहुत अच्छी शाइन आ जाएगी अभी हमारे इस सूजी में। तो लास्ट मैंने ये ऐड कर दिया है। टोटल 4 टेबल स्पून हमने घी यूज़ किया है। और ये देखिए, अभी हमें और इसे ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि सूजी बाद में और थिक हो जाती है। तो ये यहाँ पर हम अपना ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे और उसे भी मिक्स कर देंगे। देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी लग रही है और टेस्ट में भी आप यकीन मानिए बहुत अच्छी बनेगी आप इस तरह से बनाएंगे तो। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी mango sheera की, जो कि हमने एक ही पैन में बनाया है, हमने कोई और बर्तन यूज़ नहीं किया है। चाशनी से लेके सूजी से लेके सारा एक ही पैन में बना है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और साथ ही में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, अल्लाह हाफिज़।